दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों Margdarshan current affairs के अंतर्गत आज के Practice Set में प्रस्तुत है सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स के 30 प्रश्नों का Practice Set, जो आपके आगामी परीक्षाओं के करेंट अफेयर्स खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों ये Practice Set उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विभिन्न परीक्षाओं के लिए और साथ ही साथ समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, allahabad highcourt RO ARO परीक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा और अध्यापक पात्रता परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी महत्वपूर्ण घटनाओं के करेंट अफेयर्स का Practice Set संख्या 12। दोस्तों आज के Practice Set का जो पहला प्रश्न है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न है कि हाल में संपन्न हुए भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक 2021 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि 8 मई 2021 को भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक 2021 वर्चुअली संपन्न हुई है, तो ये सही उत्तर है। दोस्तों भारत और यूरोपीय संघ के नेताओं की वर्चुअली बैठक 8 मई 2021 को संपन्न हुई है। और दूसरा कि ये प्रथम अवसर है जब यूरोपीय संघ ने भारत के साथ यूरोपीय संघ प्लस 27 प्रारूप में एक बैठक की मेजबानी की है, ये भी सही है। और तीसरा कथन है कि इस बैठक का आयोजन यूरोपीय संघ परिषद के वर्तमान अध्यक्ष बेल्जियम के प्रधानमंत्री की पहल पर किया गया है, तो ये कथन आपका सही नहीं बल्कि गलत है, क्योंकि इस बैठक का आयोजन यूरोपीय संघ परिषद के वर्तमान अध्यक्ष पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा की पहल पर आयोजित की गई है। तो इस प्रकार कथन 1 और 2 आपके सही हैं। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा, केवल 1 और 2 सही हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, जून 2021 में यूके स्थित चैरिटी एंड फाउंडेशन CAF द्वारा वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 जारी किया गया। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए यहाँ पे कथन एक है कि इनमें कुल 114 देशों को रैंकिंग प्रदान की गई है, सही है। इस सूचकांक में शीर्ष दानशील होने, शीर्ष दानशील देश होने का श्रेय इंडोनेशिया को प्राप्त हुआ, ये भी सही है। और इसमें भारत को 14वां स्थान मिला है, तो ये सही है। दोस्तों वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 के आधार पर ये तीनों ही कथन सही हैं, तो इसलिए आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी कथन सही हैं। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल में मौसम विज्ञान उपग्रह फेंगयुन फोर बी प्रक्षेपित किया है? ऑप्शन है आपके दक्षिण कोरिया, जापान, चीन और इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है फेंगयुन फोर बी रॉकेट जो है ये मौसम विज्ञान उपग्रह फेंगयुन फोर बी चीन द्वारा प्रक्षेपित किया गया है।
अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न दोस्तों, मई 2021 में विकसित डिपको वैन का क्या है? आपको बताना है कि मई 2021 में विकसित डिपको वैन क्या है। ऑप्शन है वैक्सीन, दवा, कोविड 19 एंटीबॉडी डिटेक्शन किट या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों डिपको वैन जो है ये कोविड 19 एंटीबॉडी डिटेक्शन किट है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जून 2021 में किसे उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो सही उत्तर है न्यायमूर्ति वी के नारायण। दोस्तों न्यायमूर्ति वी के नारायण को जून 2021 में उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार जो उत्तर प्रदेश का स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो यूपी स्पेशल खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है न्यायमूर्ति वी के नारायण। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न संख्या छह है, सात जून 2021 को कौन संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? आपको बताना है। तो सही उत्तर है मालदीव के राजनेता अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं, तो याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, जून 2021 में भारतीय शिक्षक रणजीत सिंह दिसाले किस वैश्विक संगठन में बतौर शिक्षा सलाहकार नियुक्त हुए हैं? ऑप्शन है आपका यूनेस्को, यूनिसेफ, विश्व बैंक समूह और आईएमएफ। तो सही उत्तर है दोस्तों विश्व बैंक समूह। दोस्तों भारतीय टीचर रणजीत सिंह दिसाले ये विश्व बैंक समूह में बतौर शिक्षा सलाहकार नियुक्त हुए हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, जून 2021 में कौन सा गांव कोविड 19 के विरुद्ध 100% वयस्क आबादी का टीकाकरण करने वाला देश का पहला गांव बना है? तो याद रखिए वेयान। वेयान गांव कहाँ पे है दोस्तों? ये जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा जिले में स्थित वेयान गांव जो है ये शत प्रतिशत वयस्क आबादी का टीकाकरण करने वाला देश का पहला गांव बना है। अगला प्रश्न है, 2 जून 2021 को हीडलबर्ग सीमेंट ने किस देश में वर्ष 2030 तक विश्व का पहला कार्बन न्यूट्रल सीमेंट प्लांट लगाने की घोषणा की है? ऑप्शन है आपके स्वीडन, जर्मनी, ब्रिटेन या डेनमार्क। तो सही उत्तर है स्वीडन। दोस्तों हीडलबर्ग सीमेंट द्वारा स्वीडन में 2030 तक पहला कार्बन न्यूट्रल सीमेंट प्लांट लगाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, मई 2021 में शोधकर्ताओं द्वारा किस राज्य में सोरोपाड्स डायनासोर की 100 मिलियन वर्ष पुरानी हड्डियों की खोज की गई है? तो दोस्तों मई 2020 में, मई 2021 में दोस्तों देखिए मेघालय राज्य में सोरोपाड्स डायनासोर की 100 मिलियन वर्ष पुरानी हड्डियों की खोज की गई है। तो याद रखिएगा मेघालय में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, international business book of the year award 2021। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुरस्कार है ये। International business book of the year award 2021 का विजेता कौन है? नितिन राकेश, जेरी विंड, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है दोस्तों international business book of the year award 2021 Nitin Rakesh और जेरी विंड दोनों हैं। तो ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, मई 2021 में किस भारतीय महिला को अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? तो ऑप्शन है आपके न्यायमूर्ति गीता मित्तल, न्यायमूर्ति ज्ञान सुधा मिश्रा, न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा और न्यायमूर्ति पूनम श्रीवास्तव। तो सही उत्तर है न्यायमूर्ति गीता मित्तल। दोस्तों न्यायमूर्ति गीता मित्तल को अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। आपको ये बताना है कि ये पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। आपके लिए ये प्रश्न है, आप खोज कर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, 4 जून 2021 को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में छात्रों के लिए यून टैब योजना शुरू की गई है? ऑप्शन है आपके पुडुचेरी, केरल, लद्दाख या जम्मू कश्मीर। तो सही उत्तर है लद्दाख। दोस्तों डिजिटल सीखना या डिजिटल लर्निंग प्रक्रिया को आगे बढ़ाने और उसको प्रोत्साहित करने के लिए लद्दाख में जो है छात्रों के लिए यून टैब योजना शुरू की गई है। तो याद रखिएगा ये योजना डिजिटल लर्निंग के लिए है। डिजिटल लर्निंग के लिए ये योजना शुरू की गई है यून टैब, जो कि लद्दाख से शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मई 2021 में उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी प्रदत्त Uttar Pradesh UP Covid emergency वित्त पोषण योजना के तहत प्रदेश में कोविड से संबंधित आवश्यक सामग्री के विनिर्माण की इकाइयाँ स्थापित करने पर अधिकतम कितनी राशि तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी? तो ये राशि है 10 करोड़ रुपए तक की। अगला प्रश्न है दोस्तों, 14 जून 2021 को उत्तर अटलांटिक संधि संगठन, जिसको नाटो कहा जाता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसके सदस्य देशों की सरकारों के प्रमुखों की बैठक नाटो समिट कहाँ संपन्न हुई है? ऑप्शन है ब्रुसेल्स बेल्जियम, वार्सा, लंदन या न्यूपोर्ट। तो सही उत्तर है ब्रुसेल्स बेल्जियम। दोस्तों नाटो का, नाटो एक सैनिक संगठन है, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन ये एक सैनिक संगठन है जिसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है और नेटो की सदस्य देशों के सरकारों की प्रमुखों की बैठक ब्रुसेल्स में आयोजित की गई थी। अगला प्रश्न है, 15 से 18 जून 2021 के मध्य वैश्विक योग सम्मेलन 2021 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आयोजित किया गया है। इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया है आपको बताना है। वैश्विक योग सम्मेलन का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो एक संस्थान है मोक्षायतन योग संस्थान। दोस्तों मोक्षायतन योग संस्थान द्वारा जो है पंद्रह से अट्ठारह जून 2021 के मध्य वैश्विक योग सम्मेलन 2021 आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है 16 जून 2021 को एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने भारत सरकार के साथ तमिलनाडु में चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक गलियारा, जिसको कि सी के आई सी कहा जा रहा है, देखिए चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में परिवहन संपर्क में सुधार और औद्योगिक विकास को सुगम बनाने के लिए कितनी राशि के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये अमाउंट है चार सौ चौरासी मिलियन डॉलर। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, मई 2021 में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भाषण और अभिव्यक्ति से संबंधित अपराधों पर आईपीसी की एक अलग सेक्शन प्रस्तावित करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया है? तो ये है दोस्तों कुलपति नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली। कुलपति नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली की अध्यक्षता में दोस्तों केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा भाषण और अभिव्यक्ति से संबंधित अपराधों पर आईपीसी में एक अलग सेक्शन प्रस्तावित करने का लिए इस यानी कुलपति नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली के अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। अगला प्रश्न, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे कब मनाया जाता है? तो ये तिथि है सात जून। प्रतिवर्ष सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 24 जून 2021 को संपन्न पाकिस्तान सुपर लीग 2021 यानी पीएसएल 2021 में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया है? तो दोस्तों ये हैं सोहैब मकसूद। सोहैब मकसूद जो हैं ये पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं। इनको पाकिस्तान सुपर लीग 2021 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया है। अगला प्रश्न है, जून 2021 में दिल्ली सरकार ने किसे दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति यानी वाइस चांसलर नियुक्त किया है? तो सही उत्तर है कर्णम मल्लेश्वरी। दोस्तों कर्णम मल्लेश्वरी प्रसिद्ध भारोत्तोलक हैं और ये प्रथम भारतीय महिला हैं जिन्हें भारोत्तोलन के क्षेत्र में कांस्य पदक या कोई भी ओलंपिक पदक मिला है और इनको दिल्ली खेल विश्वविद्यालय का पहला कुलपति नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जून 2021 में किस राज्य में विश्व का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट लगाया गया है? तो ये दोस्तों ये रबर प्लांट असम में लगाया गया है। याद रखिएगा दोस्तों, असम में विश्व का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड यानी जीएम रबर प्लांट लगाया गया है। अगला प्रश्न है, 26 मई 2021 को किस राज्य सरकार ने राज्य के सभी जिलों में सरकारी नीतिगत फैसलों, प्रशासनिक सुधारों और अन्य कल्याणकारी योजनाओं की निगरानी के लिए तेरह अभिभावक मंत्री यानी गार्जियन मिनिस्टर्स की नियुक्ति करने का फैसला किया है? तो सही उत्तर है असम में। दोस्तों असम राज्य सरकार द्वारा राज्य के सभी जिलों में सरकारी नीतिगत फैसले, प्रशासनिक सुधार और अन्य कल्याणकारी योजना के लिए तेरह गार्जियन मिनिस्टर्स की नियुक्ति की गई है।
अगला प्रश्न है, देखिए मई 2021 में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने भारत में दूसरी लहर के लिए जिम्मेदार कोरोना वायरस के variant B one six one seven point two का क्या नाम रखा है? तो दोस्तों इसका नाम भारत में जो है, जो कोरोना वेरिएंट था, इसका डेल्टा नाम रखा गया था, ये आप जानते भी हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 25, 26 से 27 मार्च 2021 के मध्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बंगाल की यात्रा पर रहे, इनसे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दोस्तों देखिए, कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रारंभ के बाद से ये प्रधानमंत्री की दूसरी विदेश यात्रा थी, तो ये गलत है क्योंकि ये पहली यात्रा थी कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रारंभ से। दूसरी चीज़ कि प्रधानमंत्री की ये यात्रा बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के 75 वर्ष पूर्ण होने से संबंधित थी, तो ये भी गलत है। दोस्तों बांग, जो प्रधानमंत्री की ये यात्रा थी बांग्लादेश मुक्ति संग्राम जो 1971 था उसके 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में था, तो ये भी कथन आपका गलत हो जाएगा। और तीसरा है बंगबंधु मकबरा परिसर में श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए ये किसी विदेशी राज्य प्रमुख की दूसरी यात्रा थी, ये भी सही नहीं है क्योंकि बंगबंधु मकबरा परिसर में जो है ये किसी विदेशी राज्य प्रमुख की पहली यात्रा थी जिन्होंने श्रद्धांजलि अर्पित किया है। तो दोस्तों ये तीनों ही कथन आपने देख लिया कि ये गलत हैं, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या 26, 12 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां से आज़ादी का अमृत महोत्सव यानी इंडिया एट द रेट 75 के पूर्वावलोकन कार्यकलापों का उद्घाटन किया है? ऑप्शन है चंपारण, साबरमती, बेलगांव या नागपुर। तो सही उत्तर है साबरमती। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साबरमती से आज़ादी के अमृत महोत्सव इंडिया एट 75 का पूर्वावलोकन कार्यकलापों का उद्घाटन किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 27वां प्रश्न है, 8 मार्च 2021 को महिला उद्यमियों को समर्थन और सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से किस बैंक ने स्टार्टअप उन्नति नाम से एक कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? तो ये बैंक है हमारा H D F C bank. H D F C bank जो है ये महिला उद्यमियों को समर्थन और सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से स्टार्टअप उन्नति नाम से एक कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा H D F C bank द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न है, मई 2021 में किसे डबलिन लिटरेरी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये हैं वालेरिया लुइसेली। दोस्तों वालेरिया लुइसेली को मई 2021 में डबलिन लिटरेरी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 29 है, देखिए 10 मार्च 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वित्त अधिनियम 2007 के सेक्शन 136 बी के तहत किए जाने वाले स्वास्थ्य और शिक्षा उपक्रम से प्राप्त होने वाले राशि से स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि बनाने के एक प्रस्ताव को मंजूरी की है। तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए, पीएमएसएसएन सार्वजनिक खाते में स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए एक single non lapsable reserve fund है, सही है। दूसरा है कि पीएमएसएसएन में भेजी गई राशि का उपयोग स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय केवल आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना में करेगा, ये सही नहीं है। और तीसरा है कि स्वास्थ्य और शिक्षा उपकर से प्राप्त राशि में से स्वास्थ्य का अंश पीएमएसएसएन में भेजा जाएगा, सही है। और पीएमएसएसएन को लागू करने और उसकी देखभाल की जिम्मेदारी स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की होगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ऑप्शन बी आपका सही नहीं है, अन्य सभी कथन सही हैं। अब आइए इस Practice Set के आखिरी प्रश्न पर आते हैं। 26 फरवरी 2021 को भारत निर्वाचन आयोग ने असम, केरल, देखिए असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और पुडुचेरी की विधानसभाओं के लिए आम चुनाव 2021 के कार्यक्रम की घोषणा की थी और इसमें संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कि विधानसभा चुनाव 27 मार्च से उनतीस मार्च उनतीस अप्रैल 2021 तक कराए जाएंगे, ये सही है आपका। पश्चिम बंगाल में आठ चरणों में चुनाव होंगे, सही है। असम में तीन चरणों में चुनाव और मतगणना 2 मई 2021 को होगी। तो ये सभी कथन आपके सही हो जाएंगे। उपर्युक्त सभी कथन सही हैं जो हैं, जो असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और पुडुचेरी विधानसभाओं के लिए जो चुनाव हुए थे फरवरी 2021 में जो कार्यक्रम की घोषणा चुनाव आयोग द्वारा की गई थी। तो दोस्तों ये था आज का Practice Set Margdarshan current affairs के अंतर्गत विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के करेंट अफेयर्स यानी समसामयिक खंड के लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण Margdarshan current affairs का Practice Set, जिसमें आपने परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण 30 प्रश्नों को सॉल्व किया। ये आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।